हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने अधार कार्ड को कैसे अपने मुबाइल फोन में डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो अधार कार्ट को डाउलोड करने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर अपने मोबाइल में Chrome ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च बार में सर्च करना है UIDAI जैसे दोस्तो आप सर्च करेंगे तो आपके समने UIDAI की ओफिशियल वेबसाइड आजाईगे आपको इस वेबसाइड को ओपन करना है open करने के बाद ये website इस तरह से open हो जाएगे उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे के साइड में scroll करना है जैसे दोस्तों नीचे scroll करेंगे यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा download ather आपको यहाँ पर download ather में click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको login का जो option है बो यहाँ पर आपको मिल जाएगा अब यहाँ पर आपको login की option पर क्लिक करना है जैसे दोस्तो login की option पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अथार नंबर जो आपको यहाँ पर enter करना है उसके बाद यह जो capture code है वो आपको यहाँ पर enter करना है उसके बाद यहाँ पर आपको send OTP के option पे click कर देना है जैसे दोस्तो send OTP के ओपर click करेंगे आपके अधार card के साथ जो भी mobile number link होगा उस mobile number पर एक OTP जाएगा उस OTP को आपको यहाँ पर enter करना है OTP को enter करने के बाद यहाँ पर आपको login के option पे click करना है जैसे दोस्तो login के option पे click करेंगे आप दोस्तो यहाँ पर आपको download अधार का जो option है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा अब यहाँ पर आपको download अधार की option पे click करना है जैसे दोस्तो click करेंगे उसके अब आपके सामने इस तरह का interface आजाएगा आप दोस्तो आपको simply यहाँ पर download की option पे click करना है जैसे दोस्तो download की option पे click करेंगे आपका जो अधार card है वो यहाँ पर आपके mobile phone के gallery में download हो जाएगा तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो अधार card है वो यहाँ पर download हो चुका है अब दोस्तो आपको यहाँ आपर नीचे स्कूल करना है और दोस्तों इसका जो year of worth है 1989 तो दोस्तों उसका PDF का password होगा ए एन आई एज यानि कि दोस्तों अपने नेम की आपको first four letter capital में डालने है और दोस्तों आपको year of worth जो आगे लगा दीना है और आपका जो password है वो बन जाएगा अब अब धूस्तों आपको अपने अधार काड को open करके बढ़ाता हूँ तो यहाँ अपने आपको home page में आ जाना है उसके बाद आपको जाना है file में file में जाना है documents में documents में जाना हılar यहाँ पर आप देख साले है हमारा जो अधार कार्ड हो यहां पर download हो चुका है आप यहां पर आपको इसे open करना है open करने के बाद password मांगेगा तो आपको अपनी name के first four letter capital letter में डाल देने हैं उसके बाद air of words जो आगे की तरफ डाल देना है उसके बाद यहां पर आपको open के उपर click करना है जैसे click करेंगे आपका जो अधारकाड है वो दाउनलोड करके रख सकते हैं